Hello friends, welcome to P H P Guru channel. मेरा नाम है करण साड़वे और laravel ten की लास्ट वीडियो में हमने देखा था कि laravel ten हम आ, हमारी सिस्टम में किस प्रकार इंस्टॉल कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि laravel ten में हम MySQL से डेटाबेस कनेक्शन किस प्रकार कर सकते हैं। तो चलिए without wasting time let we start. तो सबसे पहले हम एक नया डेटाबेस क्रिएट कर लेते हैं। के लिए हम जाते हैं local host P H P admin में और यहाँ पे हम एक नया डेटाबेस क्रिएट करते हैं। तो उसको नाम दे देते हैं laravel ten create. तो हमारे यहाँ पे डेटाबेस क्रिएट हो चुका है। अब हम जाते हैं हमारे प्रोजेक्ट के अंदर और प्रोजेक्ट के अंदर हमें यहाँ पे एक dot E N V file मिलती है, तो हमें इसे ओपन कर लेना है। तो वो dot E N V file के अंदर आपको कुछ इस प्रकार प्री सेटअप मिलेगा। डी बी कनेक्शन में हमें डेटाबेस का जो कनेक्शन करना चाहते हैं हम डेटाबेस से, उसका नाम आएगा। तो यहाँ पे MySQL में वही रहने देता हूँ। उसके बाद जो डी बी का होस्ट है वो यहाँ पे आ जाता है। उसके बाद डी बी का पोर्ट, जो हम MySQL use कर रहे हैं तो उसका default port thirty three zero six ही होता है। अगर आपके सिस्टम में अलग पोर्ट है तो आप यहाँ पे एडिट कर दीजिए। उसके बाद डी बी डेटाबेस का नाम, तो यहाँ पे मेरे डेटाबेस का नाम laravel ten है तो मैं यहाँ पे laravel ten डाल देता हूँ। उस, उसके बाद यहाँ पे डी बी यूज़र नेम, जो आपके डेटाबेस का यूज़र नेम होगा, मेरा रूट ही है तो मैं यहाँ पे रूट ही रहूँगा। और अगर आपके डेटाबेस MySQL database में अगर पासवर्ड होगा तो आप यहाँ पे पासवर्ड डाल सकते हैं। मेरा कोई पासवर्ड नहीं है इसलिए मैं डालता नहीं। उसके बाद हमें सेव करना है। तो ये सेव होने के बाद यहाँ पे हम जाते हैं कॉन्फ़िग और database dot P H P के अंदर। तो फ्रेंड्स, जब हम dot E N V file के अंदर चेंजेस करते हैं तो वहाँ पे मैंने MySQL डाला है। तो database dot P H P file के अंदर यहाँ पे आपको दिख रहा होगा default D B connection MySQL ही है। तो यहाँ पे डी बी कनेक्शन की जगह पे MySQL आ जाएगा ई एन वी फाइल से, क्योंकि ये फाइल ओवरराइड कर देती है database dot P H P file को। तो आपको ये database dot P H P में और भी कनेक्शन मिल जाएंगे। हमारा डिफ़ॉल्ट MySQL है इसलिए ये MySQL इस के अंदर जाएगा और हमारे हमने जो भी चेंजेस किए हैं वो यहाँ पे ओवरराइड कर देगा। मानो D B database user name password ये सब। और आपको अगर डिफ़ॉल्ट जो डेटाबेस का कनेक्शन है अगर वो चेंज करना होगा तो आप यहाँ पे जो डिफ़ॉल्ट MySQL है इसे यहाँ पे भी चेंज कर सकते हैं और ई एन वी फाइल के अंदर भी यहाँ पे भी चेंज कर सकते हैं।
अब हम एक नया कंट्रोलर बना लेते हैं। तो हम यहाँ पे कमांड डालेंगे आर्टिजन मेक कंट्रोलर और कंट्रोलर का नाम मैं देता हूँ डी बी कंट्रोलर। तो यहाँ पे हमारा कंट्रोलर क्रिएट हो गया है। यहाँ पे हमें यूज़ करना है डी बी। उसके बाद मैं एक फंक्शन क्रिएट कर लेता हूँ, public function index. If D B connection get database name, अगर हमें यहाँ पे डेटाबेस का नाम कनेक्ट होता है और हमें डेटाबेस का नाम मिलता है तो यहाँ पे हम simply database D B connection get database name. तो फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने क्या किया है, सिंपली आपको दिखाने के लिए कि हमारा डेटाबेस सक्सेसफुली हो गया है या नहीं, यहाँ पे मैंने एक कंडीशन डाली है। अगर डी बी डॉट कनेक्शन होता है और उसमें डेटाबेस का नाम आता है तो उसे एक वेरिएबल के अंदर लेके उसे सिंपली यहाँ पे डी डी कर दिया है आपको दिखाने के लिए। तो अब हम जाते हैं राउट्स के अंदर web dot P H P में। तो यहाँ पे सबसे पहले जो हमारा कंट्रोलर है app app H T T P controllers D B controller. उसके बाद राउट, एक नया राउट बनाते हैं और वहाँ पे उस राउट को नाम देते हैं कनेक्शन। ओके, और अब हम कमांड में टाइप करते हैं command P H P artisan serve. ये जो राउट है इसे हम कॉपी करके यहाँ पे डाल देते हैं। तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे दिख रहा होगा कि सक्सेसफुली कनेक्टेड, वन मिनट। तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा सक्सेसफुली कनेक्टेड और डेटाबेस का नाम जो हमारा है laravel ten यहाँ पे बता रहा है, यानी हमारा डेटाबेस connection laravel ten में सक्सेसफुली हो चुका है। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। और अगर आपको कोई भी इशू आ रहा होगा डेटाबेस कनेक्शन करने के लिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, मैं आपको हेल्प कर दूंगा। Thank you for watching this video.